नमस्कार दोस्तों, आपको पता है जब से जियो की एंट्री हुई है टेलीकॉम सेक्टर के अंदर, तब से जो Airtel का पूरा बेस है, जो रेवेन्यू है, उसके अंदर बहुत बड़ी गिरावट देखने को मिली है। उसी वजह से Airtel काफ़ी समय से कोशिश कर रहा है कि वो जो अपना पोर्टफोलियो है वो बाकी मार्केट पर भी विस्तार करे, और इसी को देखते हुए फाइनली Airtel एंटर करने जा रहा है in the cloud communication market के अंदर। आप यहां पर देख सकते हो Airtel enters one billion dollar cloud communications market with the launch of business centric Airtel IQ. तो मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि Airtel IQ है क्या बेसिकली, क्योंकि यहां पर आपको समझना होगा ओमनी चैनल कम्युनिकेशन क्या होता है, मल्टी चैनल कम्युनिकेशन क्या होता है, इससे बिजनेसेस को क्या फायदा होगा, Airtel को क्या फायदा होगा, इन सब चीज के बारे में डिस्कस करेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। मैं हूं अंकित अग्रवाल और अपडेट के लिए आप मुझे फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर पर। मेरे लेक्चर की हर पीडीएफ आपको फेसबुक पर तो मिलेगी ही, प्लस साथ में आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं बाय सर्चिंग अंकित अग्रवाल ऑफिशियल। और अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए सुनहरा मौका है, StudyIQ लाया है आपके लिए स्मार्ट कोर्सेज, जिसके थ्रू आप अपनी preparation और भी ज्यादा अच्छे तरीके से कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं आखिरकार हम इसको पढ़ क्यों रहे हैं, व्हाट हैज हैपेंड। तो यहां पर मंडे को जो बिलियनियर है सुनील मित्तल, ऑब्वियस सी बात है जो ओनर है Bharti Airtel के, उन्होंने यहां पर अनाउंस किया कि जो Airtel है वो एंटर करने जा रहा है one of the fast growing cloud communications market, और ये जो लॉन्च होगा Airtel का, इसका नाम है Airtel IQ. तो सबसे पहले समझते हैं Airtel IQ है क्या। तो ध्यान रखिएगा, it is cloud based omni channel communications. इसके थ्रू बेसिकली क्या होगा ना, कोई भी जो ब्रांड है, कोई बिजनेस है, सपोज मैं कहता हूं अमेजॉन हो गया या फिर स्विगी का एग्जांपल ले लीजिए, तो जब भी आप कोई चीज ऑर्डर करते हो स्विगी के थ्रू, फूड फूड ऑर्डर करते हो या फिर कोई सामान ऑर्डर करते हो अमेजॉन के थ्रू, तो आपको पता है कि तुरंत आपके पास कई तरह के कम्युनिकेशन चैनल्स खुल जाते हैं। जैसे कि ईमेल आपको भेजा जाएगा, आपको ऐप के थ्रू यहां पर कई सारे कम्युनिकेशन दिए जाएंगे कि आपका फूड जो है यहां तक पहुंच गया, या फिर आपका जो सामान है ये अब इस पर्टिकुलर ब्रांच पर आ गया है, यहां से आप पिक कर सकते हो। तो इसके लिए क्या है, एक प्रॉपर चैनल होना चाहिए जिसके थ्रू जो बिजनेसेस हैं वो आपके साथ काफी सीमलेस वे में कम्युनिकेट कर सकें। और इस तरह की चीजों को कम्युनिकेट करने के लिए यहां पर लॉन्च किया गया है Airtel IQ. I hope कि यहां पर चीजें समझ में आ रही होगी, लेकिन यहां पर एक पर्टिकुलर वर्ड है उसको ध्यान देना। यहां पर लिखा हुआ है ओमनी चैनल कम्युनिकेशन है। ये जो Airtel IQ है ये होगा आपका ओमनी चैनल कम्युनिकेशन। क्लाउड तो आपको समझ में आ ही गया होगा, सब कुछ यहां पर क्लाउड बेस्ड टेक्नोलॉजी के ऊपर आपका जो है सेव होगा, मतलब कुछ फिजिकल चीजें रखने की आवश्यकता नहीं है, ठीक है। तो ये आपका हो गया। बाकी ओमनी चैनल कम्युनिकेशन और मल्टी चैनल कम्युनिकेशन में क्या अंतर होता है, ये आपके exam पॉइंट ऑफ व्यू से काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है। देखिए आज के डेट में हम क्या बात करते हैं, डिजिटल वर्ल्ड की बात करते हैं। इसके लिए जो बिजनेसेस हैं, जो ब्रांड्स हैं, उनको क्या करना होता है, लगातार अपने कस्टमर्स के साथ, नॉट जस्ट कस्टमर्स, जो उनके खुद के एम्प्लॉयज हैं बिजनेस के अंदर, क्योंकि आज के डेट में बड़ी बड़ी कंपनीज हैं जिन, जिसके अंदर बीस हज़ार, तीस हज़ार, पचास हज़ार, एक लाख तक यहाँ पर एम्प्लॉयज़ हैं उनके बिजनेसेस के अंदर, तो उनके साथ प्रॉपर वे में कम्युनिकेट करना, उनका जो एम्प्लॉयज़ हैं उनके साथ मिलकर यहाँ पर कंज्यूमर्स के साथ एक तरह से कम्युनिकेट करना, तो इसके लिए ऑनलाइन प्रेजेंस होना बहुत ज़्यादा जरूरी है। और जब आप ऑनलाइन प्रेजेंस रखते हो तो आपको अपने कस्टमर्स के साथ काफ़ी अच्छे वे में यहां पर कम्युनिकेट करना होगा। जितना इजी वे में आप कम्युनिकेट कर पाओगे उतना ज़्यादा बेटर होगा। इसके लिए यहां पर कई प्रकार के कम्युनिकेशन चैनल अपनाए जाते हैं बिजनेसेस के द्वारा। एक होता है आपका मल्टी चैनल, दूसरा होता है ओमनी चैनल। जब हम मल्टी चैनल कम्युनिकेशन की बात करते हैं तो जैसे कि आप सपोज मैं कहता हूं आप वेब के थ्रू, वेब का मतलब है कि आप लैपटॉप है आपके पास और आप यहां पर क्रोम, गूगल क्रोम या फिर मोजिला फायरफॉक्स, इस तरह के थ्रू आप, आप जो है कंपनीज के साथ एंगेज करते हो, वहां पर जाते हो, आप चीजों को परचेज करते हो, ठीक है। तो जो कंपनी है आपके साथ दूसरे वे में एक तरह से कम्युनिकेट करती है वेब के ऊपर, ऐप के ऊपर कंपनी जो है एक अलग तरीके से कम्युनिकेट करती है, सोशल मीडिया पे कंपनी अलग तरीके से कम्युनिकेट करती है। कहने का मतलब है ये इंटीग्रेटेड फॉर्म में नहीं है, जो कंपनी आपके साथ कम्युनिकेट कर रही है वो डिफरेंट फॉर्म में कर रही है, वेब, वेब पर, ऐप के ऊपर, सोशल मीडिया के ऊपर। इसकी वजह से क्या होता है कि आपका जो एक्सपीरियंस है कंपनी के साथ उतना ज्यादा बेटर नहीं हो पाता, ठीक है। लेकिन जब हम ओमनी चैनल की बात करते हैं, ओमनी का मतलब है सिंगल, तो इसके थ्रू क्या होता है, चाहे आप वेब के थ्रू यहां पर कंपनी के साथ कम्युनिकेट करो या फिर ऐप के थ्रू करो, किसी भी चीज के थ्रू करो, आपका जो एक्सपीरियंस है वो सीमलेस होगा। आपको जो, जो एक्सपीरियंस आपने ऐप के थ्रू यहां पर एक्सपीरियंस किया था वही एक्सपीरियंस आपको सोशल मीडिया के थ्रू भी मिलेगा। जैसे कि आजकल, आजकल तो व्हाट्सएप के ऊपर कई सारे फीचर्स आ गए हैं, पेमेंट का ऑप्शन आ गया है, राइट। तो इस तरह के जो फीचर्स होते हैं उसको ओमनी चैनल कम्युनिकेशन कहते हैं। अगर अभी भी समझ नहीं आया तो देखो ये डायग्राम से आप समझ सकते हो। ये है आपका मल्टी चैनल कम्युनिकेशन। आप कस्टमर हो तो यहां पर आप जब मोबाइल के थ्रू कम्युनिकेट कर रहे हो कंपनी के साथ तो अलग वे में कम्युनिकेट हो रहा है, यहां पर जब आप टैबलेट के थ्रू कम्युनिकेट कर रहे हो तो दूसरे वे में हो रहा है, मतलब डिफरेंट डिफरेंट मल्टी चैनल है कम्युनिकेशंस के। लेकिन यहां पर आप देखिए ओमनी चैनल, मतलब आप किसी भी चीज के थ्रू कम्युनिकेट करो, जो आपका एक्सपीरियंस है वो लगभग सेम होगा हर एक चैनल के थ्रू, चाहे आप टैबलेट यूज करो, किसी भी प्रकार की चीजें यूज करो, इसी को ओमनी चैनल कहते हैं। तो ऑब्वियस सी बात है ज्यादातर बिजनेस क्या अपनाना चाहेंगी, ओमनी चैनल कम्युनिकेशन अपनाना चाहेंगी। और इसी को देखते हुए यहां पर जब Airtel ने अपना ये लॉन्च किया Airtel IQ, उन्होंने बताया कि जो बिजनेसेस हैं जैसे कि स्विगी हो गया, अमेजॉन हो गया, उनको यहां पर अलग-अलग कम्युनिकेशंस प्लेटफॉर्म के साथ टाई अप नहीं करना पड़ेगा। सपोज अमेजॉन है, यहां पर एग्जांपल लेके मैं बता रहा हूं, तो अमेजॉन को वेब के लिए यहां पर किसी दूसरे ब्रांड के पास नहीं जाना पड़ेगा, टैबलेट के लिए किसी दूसरे ब्रांड के पास नहीं जाना पड़ेगा। यहां पर सिंपली क्या करना है, उसको Airtel IQ के साथ यहां पर अपना जो है आउटसोर्स कराना है और उसका जितना भी नेटवर्क है कम्युनिकेशन का वो सब कौन देखेगा, Airtel IQ देखेगा। आई होप की चीजें अब आपको समझ में आ गई होंगी। ऐसा यहां पर Airtel IQ के द्वारा बताया गया। इनफैक्ट यहां पर Airtel IQ ने जब मंडे को ये लॉन्च हो रहा था उन्होंने ये बताया कि जैसे कि फूड ऑर्डर कर रहे हैं आप, फूड ऑर्डर करने के बाद अगर आप अपना स्टेटस जानना चाहते हैं डिलीवरी एजेंट के साथ, तो हर एक चीज आपका सब कुछ Airtel IQ के थ्रू बहुत ही सीमलेस वे में और सिक्योर वे में हो सकेगा। जैसे कि आपने देखा होगा ऊबर जब आप बुलाते हो तो यहां पर जब ऊबर वाला जो ड्राइवर है वो आपको कॉल करता है तो ऊबर ड्राइवर को पता नहीं होता कि आपका नंबर क्या है, ठीक है। तो आपका भी नंबर सिक्योर हो गया, ऊबर ड्राइवर का भी नंबर सिक्योर हो गया, हर एक चीज यहां पर सिक्योर वे में हो रहा है, किसी को नहीं पता कि क्या नंबर है, सब कुछ एनक्रिप्टेड फॉर्म में हो रहा है। तो इसी को कहते हैं बेसिकली ओमनी चैनल कम्युनिकेशन, जो कि यहां पर Airtel जो है प्रोवाइड करने जा रहा है। तो क्या अभी Airtel के साथ कोई बड़े ब्रांड्स आए हैं, टाई अप किए हैं? तो ऐसा Airtel ने बताया कि अभी स्टार्टिंग में ही जब हम बीटा फीज, फेज लॉन्च कर रहे हैं, मतलब एक तरह से ट्रायल लॉन्च कर रहे हैं, इसी बीच हमने ऑलरेडी स्विगी के साथ जस्ट डायल हो गया, अर्बन कंपनी हो गई, हैवेल्स हो गया, डॉक्टर लाल पैथलैब, इन सबके साथ ऑलरेडी टाई अप किया हुआ है और ये हम बीटा फेज में इनके साथ टाई अप करेंगे और फाइनली जाकर हम सबके साथ इसको लॉन्च कर पाएंगे। इसके अलावा यहां पर एक क्वेश्चन आता है कि Airtel IQ को किसने बनाया है, क्या खुद Airtel ने बनाया? जी हाँ, क्योंकि कई बार कंपनीज होती हैं वो आउटसोर्स करा लेती हैं, लेकिन Airtel आई, Airtel की जो खुद की उनकी जो इंजीनियरिंग टीम है उन्होंने इस पूरे Airtel IQ को डेवलप करने की कोशिश की है। नेक्स्ट अगर मैं आपको इंडियन मार्केट का प्रेजेंट सिनेरियो बताऊं, क्योंकि ये क्या है बेसिकली जो Airtel IQ है ये एक तरह का cloud Communitcations मार्केट है, ठीक है। तो जैसे जैसे हमारे देश में डिजिटल और ज्यादा बढ़ता जाएगा, जो कंपनीज हैं वो और ज्यादा इस तरह के ओमनी चैनल कम्युनिकेशंस को अपनाएंगी। इसकी वजह से ये जो मार्केट है, ऐसा बताया जा रहा है हर साल 20% का यहां पर जंप देखने को मिल रहा है, ठीक है। और अभी के समय ये वन बिलियन डॉलर का मार्केट है, आगे चलकर ये और भी ज्यादा बड़ा होने वाला है। इसलिए यहां पर स्टार्टिंग में ही जो कंपनीज आ जाएंगी इस अपॉर्चुनिटी को ले लेंगी, उसके पास काफी हद तक यहां पर एक तरह से बड़ा मार्केट कैप्चर करने के लिए अपॉर्चुनिटी होगा। ऑल्दो मैं आपको बता दूं Airtel ऑलरेडी इस तरह की जो कनेक्टिविटी है B to B, that is business to business, एक बिजनेस दूसरे बिजनेस के साथ जो कम्युनिकेट करता है उनके साथ ऑलरेडी टाई अप है। यहां बताया जाता है कि वन मिलियन बिजनेसेस वो सर्व करते हैं Airtel वाले, ठीक है। तो ऑलरेडी इनका इनके साथ टाई अप है और इस मार्केट में आने के बाद जो Airtel की पॉसिबिलिटीज हैं वो और ज्यादा बढ़ने वाली हैं। तो I hope दोस्तों ये जो पूरा वीडियो था रिगार्डिंग Airtel IQ है क्या बेसिकली, सभी कुछ मैंने आपको यहां पर बता दिया है। जाने से पहले टेलीकॉम की हम बात कर रहे हैं यहां पर, तो देखिए दो, दो स्टेटमेंट है मैंने डाला है, बहुत ही इंटरेस्टिंग है, इसको अच्छे से पढ़ना और बताने की कोशिश करना कौन सा स्टेटमेंट यहां पर करेक्ट होगा। इसका जो राइट आंसर है मैं अपने इंस्टाग्राम पर तो डालूंगा ही, अगर आप इंस्टा पे नहीं हो तो आप मेरे टेलीग्राम चैनल पर इसका आंसर ले सकते हो। मैं लगातार कई सारे क्विजेस डालता जाता हूं अपने एमसीक्यू के फॉर्म में, इस स्टोरीज में आप यहां से जाकर इसको प्ले कर सकते हो। और अगर आप मुझसे इकोनॉमी पढ़ना चाहते हैं, कोई कोर्स परचेज करना चाहते हैं, आप StudyIQ ऐप पर जा सकते हैं। आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.